Karnataka से जहां Congress और BJP में Text Book को लेकर खींचतान शुरू हो गई है। Congress सरकार ने Text Book में अठारह बदलाव किए हैं। स्कूली किताब में पंद्रह नए पाठ शामिल किए गए हैं। दसवीं से हेडगेवार और सावरकर से जुड़े हुए पाठ हटाए गए हैं। वहीं आठवीं से नेहरू के इंदिरा को पत्र का पाठ शामिल किया गया है। ये कुछ बदलाव Karnataka में किए गए हैं। पहले पैंतालीस बदलाव होने वाले थे, लेकिन किताबें अब छप चुकी हैं। ऐसे में इस साल सिर्फ अठारह बदलाव करने का फैसला लिया गया है। अब इस पर सियासत शुरू हो चुकी है। अगले साल के सत्र में भी बड़े बदलाव किए जाएंगे। सभी बदलाव पंद्रह दिन में किए गए। सभी सत्तर हजार स्कूलों को ये भेजे जाएंगे। तो Karnataka में Congress और BJP में खींचतान शुरू हो चुकी है। Congress सरकार ने Text Book में अठारह बदलाव किए हैं। Nehal Kidwai हमारे साथ जुड़ रहे हैं। निहाल, एक बार फिर से BJP और Congress में जोरदार खींचतान नजर आ रही है और इस बार मामला कुछ अलग है। Text Book में कुछ बदलाव किए गए हैं।
देखिए, चुनाव से पहले Congress ने बिल्कुल साफ कर दिया था कि अगर उनकी सरकार आती है तो वो बहुत सारे बदलाव Text Book में लाएंगे और इसके लिए एक टेक्निकल कमेटी बनाई गई थी। इस टेक्निकल कमेटी की तीन आधे दर्जन के आसपास आप कह सकती हैं बैठकें हुई और उसके बाद यह तय किया गया कि कुल पैंतालीस बदलाव लाए जाने हैं। लेकिन फिर सवाल ये उठा कि अगर पैंतालीस बदलाव लाए जाएंगे तो फिर जो निर्देश पुस्तिका जो भे, भेजी जाने वाली है सभी सत्तर हजार स्कूलों को, उसको छपने में भी टाइम लगेगा, उस पर खर्च भी ज्यादा आएगा और साथ ही साथ काफी मोटी हो जाएगी वो किताब और जो शिक्षक हैं जिन्हें पढ़ाना है उनके लिए भी नई चुनौतियां नए सिरे से शुरू होंगी। ऐसे में फिर ये तय किया गया कि सिर्फ फिलहाल अट्ठारह बदलाव लाए जाएं, जिससे जो पुस्तिका है, जो गाइडलाइंस भेजे जाने वाले हैं, जिसमें नए चैप्टर्स जोड़ दिए जाएंगे और साथ साथ ये भी उसमें निर्देश होगा कि जो किताबें छप चुकी हैं, जो किताबें स्कूलों तक पहुंच चुकी हैं इस सत्र के लिए, उसमें से कौन कौन से चैप्टर्स पढ़ाए जाने हैं, कौन कौन से चैप्टर्स नहीं पढ़ाए जाने हैं। तो ये छोटी होगी और इस क्योंकि सरकार की ये मंशा है कि अगले पंद्रह दिनों के अंदर सभी सत्तर हजार स्कूलों में स्कूलों में इनके ये गाइडलाइंस की जो ये बुक है, सप्लीमेंट्री बुक, इसको भेज दी जाए, भे, भेजा जाए। तो छपाई का काम अब शुरू हो जाएगा क्योंकि नोटिफिकेशन आ गया है, ये भी साफ हो गया है कि कौन कौन से चैप्टर्स हटाए जाएंगे, कौन कौन से जोड़े जाएंगे। इसको लेकर के लंबी खींचतान चल रही है। इसमें देखिए बहुत सारे जो चैप्टर्स जोड़े गए हैं उसमें चैप्टर्स जोड़े गए हैं मानवाधिकार पर, वैदिक संस्कृति संस्कृति पर भी एक चैप्टर जोड़ा गया है। कौन कौन से नए धर्म पिछले डेढ़ से दो सौ सालों में सामने आए, कौन कौन से पंथ सामने आए, उन पर भी एक अध्याय जोड़ा गया है। महिला स्वतंत्रता सेनानी और महिला समाज सुधारक, इन पर भी चैप्टर्स जोड़े गए हैं। लेकिन विवाद शुरू हुआ है सावरकर और और बलिराम है, माफ कीजिएगा, केशव बलिराम हेडगेवार जो कि आर एस एस के संस्थापक थे, उनसे जुड़े हुए जो अध्याय को हटाए गए हैं उसको लेकर के यहाँ पर विवाद शुरू हुआ है और ये विवाद लंबे अरसे से चल रहा है। अब चूंकि सरकार ने बिल्कुल साफ कर दिया है, नोटिफिकेशन आ चुका है और अब बदलाव किए जा रहे हैं, तो जाहिर है कि नए सिरे से इस मामले ने तूल पकड़ लिया है।
लेकिन बीजेपी किस स्तर पर विरोधाभास जता रही है निहाल, ये भी समझना चाहेंगे, क्योंकि अगर बड़े स्तर पर विरोध नहीं किया गया तो अगले साल एक बार फिर से इसी तरह के बदलाव किए जाएंगे।
देखिए, ये आयरनी है कि जब पिछली बार Congress की सरकार ने जो बदलाव किए थे, जब बीजेपी की सरकार आई, यहाँ पर येदियुरप्पा जी के नेतृत्व में, बाद में बसवराज बोम्मई यहाँ पर मुख्यमंत्री बने, उन्होंने बहुत सारे बदलाव लाए, कुछ चैप्टर्स जोड़े, जैसे आर एस एस के संस्थापक से जुड़ा हुआ चैप्टर, सावरकर से जुड़ा हुआ चैप्टर, ये सारे चैप्टर्स जोड़े गए थे। अब Congress ने इसको हटा दिया। अगली बार अगर सरकार बदलती है तो फिर ये बदलाव होंगे। इसमें जो एक बड़ी समस्या खड़ी हो जाती है वो शिक्षकों के लिए खड़ी हो जाती है और उनसे भी कहीं ज्यादा बड़ी समस्या बच्चों के लिए खड़ी हो जाती है। उन्हें ये समझ में नहीं आता कि जो पहले पढ़ रहे थे वो सही है या अभी जो पढ़ाया जा रहा है वो सही है। और जब तक ये इस पर कुछ निर्णय ले पाते हैं, किसी नतीजे तक पहुंच पाते हैं, सरकार बदलती है, फिर से चैप्टर्स बदल जाते हैं। कहीं ना कहीं ऐसे जो Text Book है उसको लेकर के एक राष्ट्रीय नीति होनी चाहिए और जिसमें इस तरह से बदलाव नहीं किए जाने चाहिए।
बिल्कुल, शुक्रिया आपका निहाल इस तमाम जानकारी के लिए। तो Karnataka से एक खबर आपको बता रहे हैं जहां पर Text Book में कुछ लेसन में बदलाव किया गया और इस पर अब बीजेपी और Congress में ठन गई है।